Hello friends, welcome back to my channel. Friends, मैं हूं डॉक्टर सोनिया सिंह और आज मैं आपके लिए कक्षा दो की विषय हिंदी की एक टीचिंग प्लान लेकर आई हूं, जिसका टॉपिक है नाव चली। इसमें सबसे पहले हम कॉलम बनाएंगे डेट, क्लास, विषय और समय। लर्निंग आउटकम, अपनी कल्पना से कहानी कविता आगे बढ़ाते हैं। बच्चे अपनी निजी ज़िंदगी और परिवेश पर आधारित अनुभवों को अपने लेखन में शामिल करते हैं। नेक्स्ट है नदी पार करने या नाव के संबंध में सुन रखा है। प्रकरण नाव चली। सीखने सिखाने की सामग्री में black board, chalk, duster, Diksha app पर मौजूद सहायक सामग्री। नेक्स्ट है सीखने सिखाने की प्रक्रिया। इसमें शिक्षण के प्रारंभ में शिक्षक बच्चों को उनके पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए जल और उसके स्रोत पर चर्चा करता है। पानी कहाँ से प्राप्त होता है, गांव में पानी के क्या-क्या साधन हैं आदि प्रश्न बच्चों से पूछते हैं। फिर जल के स्रोत और नदी और उसके बारे में चर्चा करते हैं। नेक्स्ट है शिक्षण के दौरान शिक्षक कक्षा में पुस्तक से पाठ का आदर्श वाचन करेंगे। इस दौरान पाठ्यपुस्तक पढ़ने के अभ्यास के लिए कुछ बच्चों से अनुकरण वाचन भी कराया जाएगा। पढ़ने में कमज़ोर बच्चों को सहायता की जाएगी। पाठ पढ़ने के बाद बच्चों की समझ प्रश्नोत्तर द्वारा मापी जाएगी। पाठ का सार और सीख भी बच्चों को दी जाएगी। इसमें गतिविधि जो यूज की है, शिक्षक पाठ से संबंधित वीडियो दीक्षा ऐप के माध्यम से बच्चों को दिखाएंगे। ऑडियो माध्यम से कहानी सुनवाई जाएगी और गतिविधि के दौरान नाव का चित्र बच्चों से बनवाया जाएगा। और शिक्षण के अंत में शिक्षक अंत में बच्चों के ज्ञान का मूल्यांकन करने के लिए मौखिक प्रश्नोत्तर पूछते हैं, जैसे कहानी में कौन-कौन से चित्र थे और कहानी में कौन-कौन से मित्र थे। नेक्स्ट है मित्रों के क्या-क्या नाम थे, चारों मित्रों ने मिलकर क्या बनाया। समय रहेगा पाँच मिनट और आकलन का तरीका है प्रश्नोत्तर। गृह कार्य, शिक्षक बच्चों को पाठ के अभ्यास पुस्तक पर कार्य करने को देते हैं। सही शब्द छांट कर लिखने को दिया जाएगा। सही शब्द छांट कर लिखो। सबने मिलकर नाव बनाई, सबने मिलकर नाव को पानी में उतारा। इस तरह से बच्चों को इसमें से दो ऑप्शन दिए गए हैं और बच्चे सही शब्द छांट कर इसमें लिखेंगे। आगामी शिक्षण योजना में शिक्षण कार्य के दौरान आई कठिनाइयों की समाधान व्यवस्था करते हुए आगामी योजना तैयार की जाएगी। फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye.